Welcome back everyone, welcome to civil services study. Practice set number 111 है। ये टेस्ट सीरीज UPPSC PCS के लिए चल रही है। प्रैक्टिस करेंगे इसमें हम Current Affairs के प्रश्नों पर। बाकी इस टेस्ट सीरीज की Playlist बना रखी है, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर 1 से लेकर 111 तक पहुँच सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है उसका। तो चलिए स्टार्ट करते हैं टेस्ट आज का। क्वेश्चन नंबर 1 है, global gender gap report dash के द्वारा जारी की जाती है। विश्व आर्थिक मंच, ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल, संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम या विश्व bank. Global gender gap report ये जारी की जाती है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा, यानी विश्व आर्थिक मंच के द्वारा। ये है इसका आंसर। तो ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स या रिपोर्ट लैंगिक समानता को मापने के लिए बनाया गया एक सूचकांक है। ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट पहली बार वर्ष 2006 में विश्व आर्थिक मंच द्वारा प्रकाशित की गई थी। पहली बार कब? 2006 में। और हर साल ये विश्व आर्थिक मंच के द्वारा प्रकाशित की जाती है। इन सभी टेस्ट की आप फुल टेस्ट सीरीज प्राप्त कर सकते हैं नंबर पर कॉल या व्हाट्सअप करके। बाकी ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट 2023 में 146 देशों में लैंगिक समानता की स्थिति का मूल्यांकन किया गया है और भारत की स्थिति 146 में से 127वें स्थान पर है। ठीक है, भारत ने महत्वपूर्ण प्रगति की है क्योंकि रिपोर्ट के संस्करण 2023 के संस्करण में भारत 146 देशों में 2022 में 135वें स्थान पर था और अब जो है 23 में 127वें स्थान पर है 146 देशों में। तो इसकी रैंकिंग में सुधार हुआ है 22 के मुकाबले 23 में। क्वेश्चन नंबर 2 पर आ जाइए। निम्न में से कौन सही सुमेलित है? यह है संस्थान और यह है मुख्यालय यानी हेडक्वार्टर। एशियाई विकास बैंक के सामने लिखा वॉशिंगटन डीसी, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के सामने लिखा Manila Philippines. Asian development bank Asia का होगा तो इसका मुख्यालय यूएसए के वॉशिंगटन डीसी में तो हो नहीं सकता, गलत है पहला वाला स्टेटमेंट। ठीक है, मनीला के फिलीपींस में ही होगा क्योंकि एशियन कंट्री ये है। बाकी आईएमएफ का जो है वो यूएसए के वॉशिंगटन डीसी में है, तो कोई भी इसमें सही सम्मिलित नहीं है। डी है इसका आंसर, ना तो एक ना ही दो। एशियाई विकास बैंक जिसकी स्थापना हुई थी 19 दिसंबर 1966 को, ये क्षेत्रीय विकास बैंक है जिसका मुख्यालय मनीला के फिलीपींस में, फिलीपींस के मनीला में। और अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी आईएमएफ एक अंतर्राष्ट्रीय वित्त संस्थान है जिसका मुख्यालय यूएसए के वॉशिंगटन डीसी में स्थित है। 190 देश इसमें शामिल हैं। तीसरा प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस देश में लगभग 80% नई कारों की बिक्री इलेक्ट्रिक वाहन है? यूएसए, इंग्लैंड, भारत, नॉर्वे। इसका उत्तर स्कैंडिनेवियन कंट्री ही हो सकता है, यानी नॉर्वे इसका आंसर है डी। वर्ष 2002 में सॉरी, वर्ष 2022 में सतासी प्रतिशत नई कारों की बिक्री इलेक्ट्रिक होने के साथ नॉर्वे जो है इलेक्ट्रिक वाहन अपनाने में वैश्विक नेता बन गया है। यह प्रभावशाली आंकड़ा विभिन्न कारकों से प्रेरित है, जिसमें ईवी के लिए उदार सरकारी प्रोत्साहन, उच्च गैसोलीन कीमतें और एक अच्छी तरह से विकसित चार्जिंग बुनियादी ढांचा शामिल है। तो नॉर्वे का नाम याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर फोर पर आ जाइए। Centre for monitoring Indian economy के अनुसार अप्रैल 2022 तक भारत के किस राज्य में बेरोजगारी दर चौंतीस दशमलव पाँच प्रतिशत दर्ज की गई थी? बताइए। चौंतीस यानी साढ़े चौंतीस प्रतिशत दर्ज की गई और ये राज्य है हरियाणा। ए है इसका answer. Centre for monitoring the Indian economy ने मार्च 2022 में देश में बेरोजगारी का विश्लेषण करते हुए डेटा जारी किया। सबसे अधिक बेरोजगारी दर चौंतीस दशमलव पाँच प्रतिशत उत्तरी राज्य हरियाणा में दर्ज की गई। इसके बाद राजस्थान में अट्ठाईस दशमलव आठ प्रतिशत दर्ज की गई। भारत में जो बेरोजगारी की दर है मार्च में सात दशमलव छः शून्य प्रतिशत से बढ़कर अप्रैल में हो गई सात दशमलव आठ तीन प्रतिशत। तो हरियाणा का नाम याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाइए। स्पाइडर मिसाइल सिस्टम किस देश का है? यूएसए का है, भारत का, इसराइल का या रूस का? Spider missile system Israel, D है इसका आंसर। तो सही उत्तर है इसराइल। स्पाइडर मिसाइल सिस्टम आधिकारिक तौर पर Spider Rafael advance defence system द्वारा विकसित किया गया है। इजराइल एरोस्पेस इंडस्ट्रीज ने इसके विकास में सहायता की है। इजराइल में उत्पन्न यह प्रणाली मुख्य रूप से देश से जुड़ी हुई है। यह बहुमुखी वायु रक्षा अनुप्रयोगों के लिए पाइथन और डर्बी मिसाइलों को एकीकृत करता है। तो इसराइल इसका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए। किस भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान यानी आईआईटी ने तीव्र हृदय समस्याओं के लिए कृत्रिम हृदय यानी आर्टिफिशियल हार्ट विकसित किया है? IIT Bombay, Delhi, Madras, Kanpur. Artificial heart किसने डेवलप किया है? आईआईटी कानपुर ने। इसका आंसर है डी। तो किसके द्वारा विकसित है ये? पूरे भारत के हृदय रोग विशेषज्ञों के सहयोग से आईआईटी कानपुर की एक टीम के द्वारा। उद्देश्य क्या है? प्रत्यारोपण की प्रतीक्षा कर रहे या अन्य उपचारों के लिए अनुप्रयुक्त गंभीर हृदय विफलता वाले रोगियों के लिए एक पुल प्रदान करना। स्टेज वर्तमान में जानवरों पर प्री क्लिनिकल परीक्षण चल रहा है। और विशेषताएँ क्या होंगी इसकी? मौजूदा कृत्रिम हृदयों की तुलना में छोटे और अधिक कुशल होने के लिए डिज़ाइन किया गया है इसको। इसका लक्ष्य है हृदय की प्राकृतिक पंपिंग क्रिया की अधिक बारीकी से नकल करना और जटिलताओं को संभावित रूप से कम करे और रोगी को आराम बढ़ाए।
क्वेश्चन नंबर सेवन पर आ जाइए। मानव विकास सूचकांक यानी एचडीआई रिपोर्ट वर्ष 2021-22 के अनुसार भारतीय उपमहाद्वीप में, भारतीय उपमहाद्वीप में पूछ रहा है कौन सा देश सबसे अच्छा प्रदर्शन करने वाला देश है? यह है श्रीलंका। ठीक है, बी है इसका आंसर। तो मानव विकास रिपोर्ट 21-22 में श्रीलंका तिहत्तरवें स्थान पर है, जो भारतीय उपमहाद्वीप में सबसे अच्छा प्रदर्शन करने वाला देश है। ठीक है, तिहत्तरवां स्थान है, तिहत्तरवीं रैंक है इसकी, तब भी ये भारतीय महाद्वीप में सबसे अच्छा प्रदर्शन इसने किया। और मानव विकास सूचकांक पर भारत की रैंक देखें तो 2022 में कितनी थी? एक सौ बत्तीसवें स्थान पर। तो एक दो साल पीछे जाकर भी पूछ लेता है एग्जाम्स में प्रश्न पीसीएस में। क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए। हाल ही में भारत सरकार द्वारा सीएए को कब लागू किया गया? नागरिकता संशोधन कानून कब लागू किया गया इसको? 10 मार्च, 11 मार्च, 8 मार्च, 12 मार्च। 10 मार्च 2024 को, हाँ सॉरी 11 मार्च 2024 को। बी है आंसर, बी बी बी। तो कब से लागू है? 11 मार्च 2024 को देश में नागरिकता संशोधन अधिनियम यानी सीएए लागू कर दिया गया। और यह जो कानून है पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान से आए हिंदू, सिख, जैन, बौद्ध, पारसी और ईसाई समुदायों से संबंधित अल्पसंख्यक भारतीय नागरिक बन सकेंगे। ठीक है, नए कानून से पाकिस्तान, बांग्लादेश, अफगानिस्तान से आए हिंदू, सिख, जैन, बौद्ध, पारसी और ईसाई समुदाय से संबंधित अल्पसंख्यक भारतीय नागरिक बन सकेंगे। इसका पिछले कुछ वर्षों का अगर इतिहास देखें हम तो संसद से पास होने के इक्यावन महीने बाद लागू हुआ है ये सीएए नागरिकता संशोधन अधिनियम। 9 दिसंबर 2019 को नागरिकता संशोधन विधेयक जो है लोकसभा से पारित हुआ। फिर दो दिन बाद 11 दिसंबर 2019 को नागरिकता संशोधन विधेयक राज्यसभा से पारित हो गया। फिर ठीक अगले दिन 12 दिसंबर 2019 को राष्ट्रपति के हस्ताक्षर के बाद विधेयक कानून बन गया और 11 मार्च से इस कानून के अधिसूचित कर दिया गया, लागू हो गया। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। अयोध्या में राम मंदिर का प्राण प्रतिष्ठा समारोह कब था? ये जनवरी में था तो फरवरी को हटा दीजिए। जनवरी में कब? 22 जनवरी को था। डी है इसका आंसर। तो हाल ही में अयोध्या में बीते दिन 500 वर्ष में सबसे बड़ा समारोह हुआ। प्रधानमंत्री की अगुवाई में सोमवार को यानी 22 जनवरी 2024 को अयोध्या के भव्य राम मंदिर में रामलला की नई मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा की गई। दसवां प्रश्न है, आर्द्रभूमि और मानव कल्याण वर्ष 2024 में किस दिवस की थीम है? अर्थ आवर, पर्यावरण दिवस, आर्द्रभूमि दिवस, पृथ्वी दिवस। ये तो विश्व आर्द्रभूमि दिवस की थीम है, बी है इसका आंसर। हर साल मनाया जाता है दो फरवरी को। तो विश्व आर्द्रभूमि दिवस हर साल यानी प्रतिवर्ष दो फरवरी को दुनिया भर में मनाया जाता है। थीम है चौबीस की आर्द्रभूमि और मानव कल्याण।
आर्द्रभूमि की बात हो रही है तो ये आर्द्रभूमि से संबंधित एक प्रश्न है जो करंट से रिलेट नहीं करता लेकिन इंपॉर्टेंट है। आर्द्रभूमि के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? पहला स्टेटमेंट है, आर्द्रभूमि को भूमि के केवल जलीय क्षेत्र के रूप में परिभाषित किया जा सकता है। मैंग्रोव और मूंगा चट्टानें मानव निर्मित आर्द्रभूमियाँ हैं। कौन सा सही है इसमें? देखिए गलत है पहला स्टेटमेंट, ठीक है, ऐसा नहीं है केवल जलीय, गलत है दूसरा वाला भी स्टेटमेंट। मानव निर्मित आर्द्रभूमियाँ कौन सी हो गई? धान के खेत हो गए, प्राकृतिक मानव निर्मित तालाब हो गए, ये होती हैं, ठीक है। मैंग्रोव, मूंगा चट्टानें तो प्राकृतिक है, तो कोई भी सही नहीं है, डी है इसका आंसर। तो उपरोक्त दोनों के दोनों कथन जो हैं सत्य हैं। आर्द्रभूमि को भूमि के किसी भी क्षेत्र के रूप में परिभाषित किया जा सकता है, ठीक है, जो मुख्य रूप से स्थायी या मौसमी रूप से पानी से ढका रहता है। आर्द्रभूमि का वर्गीकरण देखें तो तीन प्रकार है इसमें, अंतर्देशीय आर्द्रभूमियाँ, तटीय आर्द्रभूमियाँ और मानव निर्मित आर्द्रभूमियाँ। अंतर्देशीय आर्द्रभूमि यानी दलदल, झीलें, नदियाँ, बाढ़ के मैदान, पीटलैंड और दलदल। तटीय आर्द्रभूमियों में खारे पानी के दलदल, ज्वारोन्मुख, मैंग्रोव, लेगून और मूंगा चट्टानें। और मानव निर्मित आर्द्रभूमियाँ कौन कौन सी हो गई? धान के खेत यानी चावल के खेत, मछली के तालाब जो मानव के द्वारा निर्मित किए जाते हैं, नमक के खेत और मानव निर्मित जलाशय आदि। तो गलत है दोनों के दोनों स्टेटमेंट। क्वेश्चन नंबर बारह पर आ जाइए। उनतीस फरवरी 2024 तक भारत में कितनी रामसर साइटें हैं? अस्सी हैं, ठीक है, अस्सी हैं, सी है इसका आंसर। तो भारत में वर्तमान में रामसर साइटों की संख्या अस्सी है। पिछले दस वर्षों में रामसर साइटें छब्बीस से बढ़कर अस्सी हो गई हैं, जिनमें से अड़तीस अकेले पिछले तीन वर्षों में जोड़ी गई हैं। सुखना वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? सुखना वन्यजीव अभ्यारण्य एक केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है। ये चारों के चारों केंद्र शासित प्रदेश हैं, चंडीगढ़ में स्थित है। सी बी है इसका आंसर। सुखना वन्यजीव अभ्यारण्य चंडीगढ़ में स्थित है और यह शिवालिक पहाड़ियों में पड़ने वाला सुखना झील झील जलग्रहण क्षेत्र का हिस्सा है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पर आ जाइए। भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण की स्थापना किस वर्ष की गई थी? बहुत पूछते हैं एग्जाम्स में इस प्रश्न को, और इसका उत्तर है अठारह सौ इकसठ में, 1861। संस्कृति मंत्रालय के तहत एस ए एस आई यानी आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया देश की सांस्कृतिक विरासत के पुरातात्विक अनुसंधान और संरक्षण के लिए प्रमुख संगठन है। इसकी स्थापना वर्ष अठारह सौ इकसठ में एएसआई के पहले महानिदेशक यानी देश की आज़ादी से भी पहले अलेक्जेंडर कनिंघम द्वारा की गई थी और अलेक्जेंडर कनिंघम को भारतीय पुरातत्व का जनक भी कहा जाता है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर आ जाइए। Wild life institute of India यानी भारतीय वन्य जीव संस्थान कहाँ पर स्थित है?
वही है जहाँ फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट है, यानी उत्तराखंड के देहरादून में। बी है इसका आंसर। देखिए, भारतीय वन्यजीव संस्थान पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के तहत एक स्वायत्त संस्थान है। इसकी स्थापना वर्ष उन्नीस सौ बयासी में हुई थी। यह उत्तराखंड के देहरादून में स्थित है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पर आ जाइए। आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना किस वर्ष शुरू की गई थी? वर्ष 2018 की योजना है ये। डी है इसका आंसर। आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना P M J A Y पूरी तरह से सरकार द्वारा वित्त पोषित विश्व की सबसे बड़ी स्वास्थ्य बीमा योजना है और इसे वर्ष 2018 में लॉन्च किया गया। यह माध्यमिक देखभाल, तृतीयक देखभाल के प्रति प्रति परिवार पाँच लाख रुपए की बीमा राशि प्रदान करती है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पर आ जाइए। नागरिकता संशोधन अधिनियम यानी सी ए ए दो हज़ार उन्नीस के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। सी ए ए से संबंधित एक प्रश्न ऊपर भी था, कब लागू किया गया? ग्यारह मार्च 2024 को, अभी हाल ही में दो दिन पहले। अब एक प्रश्न यह है, तो सी ए ए जो है पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश के उन छह गैर मुस्लिम समुदायों को धर्म के आधार पर नागरिकता प्रदान करता है जिन्होंने इकतीस दिसंबर 2024 को या उससे पहले भारत में प्रवेश किया था। दूसरा स्टेटमेंट है, यह छह समुदायों के सदस्यों को विदेशी अधिनियम 1946 और पासपोर्ट अधिनियम 1920 के तहत किसी भी आपराधिक मामले से छूट देता है। कौन सा सही है इसमें? देखिए ये दोनों के दोनों सही हैं, पहला भी दूसरा भी, सी है इसका आंसर। तो सी ए पाकिस्तान, अफगानिस्तान, बांग्लादेश से छह गैर दस्तावेज गैर मुस्लिम समुदायों यानी हिंदू, सिख, बौद्ध, जैन, पारसी और ईसाई को धर्म के आधार पर नागरिकता प्रदान करता है जिन्होंने इकतीस दिसंबर 2014 को या उससे पहले भारत में प्रवेश किया था। यह छह समुदायों के सदस्यों को विदेशी अधिनियम 1946 और पासपोर्ट अधिनियम 1920 के तहत किसी भी आपराधिक मामले से छूट देता है। दोनों अधिनियम अवैध रूप से देश में प्रवेश करने और वीजा समाप्ति यदि किसी का हो गया है, परमिट पर यहाँ रहने के लिए सजा निर्दिष्ट करते हैं। प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना की स्थापना किस वर्ष हुई थी? इस तरह के प्रश्न पीसीएस में और आरओ में दोनों में दस दस, बारह बारह, पंद्रह पंद्रह वर्ष पीछे जाकर पूछ लिए जाते हैं, बीस बीस वर्ष पीछे जाकर। तो प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना की स्थापना हुई थी सन 2000 में, ए है इसका आंसर। प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना 25 दिसंबर 2000 को शुरू की गई थी। इसका उद्देश्य है आबद्ध बस्तियों को हर मौसम में सड़क के माध्यम से कनेक्टिविटी प्रदान करना। क्वेश्चन नंबर 19 है, निम्नलिखित में से किस राज्य ने प्रधानमंत्री सौर स्वरोजगार योजना शुरू की? हाँ शुरू, सॉरी, मुख्यमंत्री सौर स्वरोजगार योजना।
इसका उत्तर है उत्तराखंड। मुख्यमंत्री सौर स्वरोजगार योजना उत्तराखंड की योजना है, यह है इसका आंसर। उत्तराखंड ने सौर ऊर्जा के क्षेत्र में स्वरोजगार के लिए मुख्यमंत्री सौर स्वरोजगार योजना शुरू की। योजना का उद्देश्य है हरित ऊर्जा के उत्पादन को बढ़ावा देना और राज्य के युवाओं तथा वापस आए प्रवासियों को स्वरोजगार के अवसर प्रदान करना। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है और अंतिम प्रश्न है ये, वर्तमान में मालदीव के राष्ट्रपति कौन हैं? यही हैं अब्दुल्ला यामीन, मोहम्मद मुइजू, इब्राहिम नासिर या इब्राहिम मोहम्मद सोलिह। कौन है? ए या सी? इसका answer option number C, Mohamed Muizzu. Muizzu. तो मोहम्मद मुइजू वर्तमान में 17 नवंबर 2023 से मालदीव के राष्ट्रपति के रूप में कार्यरत हैं। तो ट्वेंटी प्रश्न थे करंट के, कुछ पुरानी योजनाएँ जो पूछ ली जाती हैं एग्जाम्स में, इनकी प्रैक्टिस कर लीजिएगा एक से दो बार। धन्यवाद।